हेलो बच्चों, कैसे हो? आपका स्वागत है Tripan study centre में। आज जो हम करने जा रहे हैं काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन पेपर है। ये क्वेश्चन पेपर जो है कक्षा नौवीं के विद्यार्थियों के लिए है, जो साइंस सब्जेक्ट जिन्होंने लिया हुआ है। काफ़ी महत्वपूर्ण यहाँ question paper Tripan study centre ने लाया है। और इस पेपर का ये उम्मीद रखा जाता है कि एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी महत्व रखेगा और एग्ज़ाम में आने के चांसेस भी बहुत रहेंगे। तो इसको आपको अच्छे से करना है, समझना है और पढ़ना है और पेपर के लिए अच्छे से जो है तैयारी करना है। सबसे महत्वपूर्ण बात ये रहेगा कि ये आपको हिंदी इंग्लिश दोनों माध्यम में रहेंगे और इसको वेरी के रूप में समझाया जाएगा। तो एमसीक्यू भी काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाता है। रीजन्स ये रहता है, कहते हैं एमसीक्यू तो एक बहाना है, आपको पूरा क्वेश्चन को मुझे समझाना है। तो इस बात पे आप ज़रूर गौर कीजिए और इस क्वेश्चन पेपर को अच्छे से कीजिए और पेपर में आने के चांसेस रहेंगे। तो चलिए देखते हैं हमारा यहाँ पर एमसीक्यू क्या आया है। यहाँ पर जो हम कर रहे हैं काफ़ी महत्वपूर्ण यहाँ पर क्वेश्चन पेपर है, कक्षा नौवीं के विद्यार्थियों के लिए है। देखा जाए तो ये question paper exam point of view से काफ़ी महत्वपूर्ण रहेंगे। इसमें हम एनालाइज करेंगे, समझेंगे क्वेश्चन के विषय में और विचार करेंगे कि आखिर क्वेश्चन में है क्या। और ये हिंदी इंग्लिश दोनों में रहेगा तो ये आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण बन जाता है। क्वेश्चन देखिए यहाँ पर आया है, क्वेश्चन है कि पशुपालन निम्नलिखित का वैज्ञानिक प्रबंधन है। देखिए पशुपालन जो होती है एक महत्वपूर्ण जो है एक प्रक्रिया है, इसके लिए वैज्ञानिक प्रबंधन होना बहुत ज़रूरी है। और यहाँ पर कुछ ऑप्शन दिए गए हैं, उसको हमने एक सीरीज वाइज जो है उसको व्यवस्थित करनी है। The animal husbandry is the scientific management of, animal husbandry is scientific management of. देखा जाए अगर हम ऑप्शनों पर नज़र डालें तो पहला है पशु को प्रजनन करवाना, दूसरा है इनिमाइज की संस्कृति, तीसरा कहता है पशुधन, चौथा है पशुओं का पालन पोषण। यहाँ पर अगर आप थोड़ा सा दिमाग लगाइएगा तो बहुत ही आसानी से ये क्वेश्चन जो हो है हो जाएगा। कारण क्या है, सबसे पहले देखिए अगर हम वैज्ञानिक प्रबंधन करें तो पशु प्रजनन आता है। तो पशु प्रजनन के अंतर्गत देखा जाए तो यहाँ पर ऑप्शन ए सी डी में पहला ऑप्शन लिया गया है एक कोई, तो इसका मतलब बी जो है ऑटोमेटिक एलिमिनेट हो जाता है। दोस्तों ये भी एक महत्वपूर्ण बात है एलिमिनेट करने का एक तकनीक, जिसको हम बी को देखिए एलिमिनेट कर दिए क्योंकि हमने पशु प्रजनन पहला माना है। दूसरा है इनिमाइस की संस्कृति, कल्चर ऑफ एनिमल। देखिए इनिमाइस का मतलब होता है दोस्तों कल्चर ऑफ एनिमल, ठीक है, लेकिन कल्चर ऑफ एनिमल तो यहाँ पर आ नहीं सकता, ये गलत स्टेटमेंट दी गई है। अब देखिए जैसे मैंने इसको गलत बोला, इसमें से कई जो है एलिमिनेट हो जाते हैं। अब देखिए किसमें यहाँ पर दूसरे नंबर पर जो है दूसरा दिया गया जो गलत है, जिस चीज़ में दूसरा दूसरे नंबर पर है वो सारा गलत है। तो इसमें इसका मतलब देखिए ए गलत हो गया, सी गलत हो गया, बी गलत हो गया, ये तीनों के तीनों जो हो गया गलत। अब सिर्फ हमारे समक्ष एक ही ऑप्शन शेष रह गया, डी। तो इसका मतलब पशुधन निम्नलिखित वैज्ञानिक प्रबंधन के लिए पशु प्रजनन, पशुधन और पशुओं का पालन पोषण, ये ऑप्शन आपका जो है करेक्ट जाएगा। यानी देखा जाए तो ऑप्शन यहाँ पर जो है डी सही है। और डी होने का कारण क्या है, कुछ आपको फैक्ट भी पता होना चाहिए कि आखिर हमने डी को सही क्यों कहा, क्योंकि पशु पशु पालन जो है पशु प्रजनन आती है, उसके बाद पशुधन और पशुओं के पोषण का वैज्ञानिक प्रबंधन किया जाता है इसके कारण। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। आगे हमारे समक्ष क्वेश्चन आया है, क्वेश्चन है किसी वस्तु की शक्ति का व्यंजन किसके बराबर होता है, यानी देखा जाए तो शक्ति किसके बराबर होता है। क्वेश्चन यहाँ पर साफ और क्लियर है कि शक्ति किसके बराबर होता है। Expression of the power on of an object is equal to, the expression for the power of object is equal to. Option कहता है कि शक्ति बराबर किया गया कार्य गुना समय होता है। बी कहता है शक्ति समय कार्य किया गया, यानी समय कार्य किया गया। और सी कहता है शक्ति जो होता है किसके बराबर होता है, कार्य पूरा करने का समय। डी कहता है शक्ति बराबर बल गुना विस्थापन। तो इसमें से आपको जो है सही ऑप्शन को चुनना है और बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पर सही है। अगर आपने पढ़ा होगा कि शक्ति वह दर है जिस पर कार्य किया जाता है, यानी शक्ति की परिभाषा क्या है कि शक्ति वह दर है जिस पर कार्य किया जाता है। Mean the power is the rate at which the work is done, the power is the rate at which work is done. इसका मतलब देखा जाए तो यहाँ पर ऑप्शन सी सही जाएगा, क्योंकि शक्ति कार्य पूरा करने का समय, तो यही तो डेफिनेशन हमें बता रहा था ना, तो इसका मतलब आपका ऑप्शन सी सही है, आप ऑप्शन सी के साथ जा सकते हो। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या आया है।
अगला क्वेश्चन हमारे समक्ष आ गया है। क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से गलत कथन को आपको चुनना है। यहाँ पर कुछ आपको कथन दे दी गई है, उनमें से जो है गलत स्टेटमेंट को चुनना है कि गलत स्टेटमेंट इसमें से कौन सा है। Find out the wrong statement from the following. Find out the wrong statement from the following. अगर स्टेटमेंट की बात करें हम तो पहला है श्वेत क्रांति का उद्देश्य दूध उत्पादन वृद्धि करना है। बी कहता है नीली क्रांति मछली उत्पादन वृद्धि करने के लिए होती है। सी कहता है पर्यावरणीय गुणवत्ता में समझौता किए बिना खाद्य पदार्थ बढ़ाना और टिकाऊ कृषि कहलाता है। देखिए यहाँ पर अगर हम बात करें तो डी कहता है उपरोक्त में से कोई नहीं। जैसे हमने स्टेटमेंट पढ़ा, स्टेटमेंट काफ़ी महत्वपूर्ण यह बात बता रहा है। अगर आपको एक बात पता हो कि श्वेत क्रांति दूध उत्पादन वृद्धि के लिए की जाती है तो इसका मतलब पहला स्टेटमेंट सही है। दूसरी बात कहती है कि नीली नीली क्रांति मछली उत्पादन वृद्धि के लिए है और हरित क्रांति खाद्यान्न के उच्च उत्पादन के लिए है। हरित क्रांति जो होती है खाद्यान्न के उच्च उत्पादन के लिए होता है और पर्यावरण गुणवत्ता से समझौता किए बिना हमें खाद्य उत्पादन को बढ़ाना है, क्योंकि खाद्य उत्पादन नहीं बढ़ेगा तो देश में जो है इसकी पूर्ति नहीं की जा सकती, तो इसलिए भी काफ़ी महत्वपूर्ण है। The mean here the food productions, the white revolution is a mean for the increasing of milk production and blue revolution is a mean for the increasing of fish production and the green revolution is the high production of food grain. Sustainable agriculture is increase the food production without compromising with environmental quality. It mean to the option D correct. यानी देखा जाए तो इनमें से गलत कथन तो कोई भी नहीं है, ना तो ए है, ना तो बी है, ना ही सी है। तो इसका मतलब यहाँ पर डी ऑप्शन आपका सही जाएगा। आप डी ऑप्शन के साथ जा सकते हो क्योंकि डी ऑप्शन जो है गलत कथन है, क्योंकि सारे तो ऑप्शन सही गए, तो डी ही एक हो सकता है इसका आंसर के अंतर्गत। तो चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। The next question on your screen, question है केंद्रक के अलावा अन्य अंगक जिसमें डीएनए होता है। देखिए केंद्र, केंद्रक के अलावा अन्य अंगक जिसमें डीएनए होता है वो कौन है? ये काफ़ी महत्वपूर्ण यहाँ पर क्वेश्चन बनता है। The question है Organelles, organelles other than to nucleus containing a DNA is. You know that question is very interesting. Organelles other than the nucleus containing DNA is. Option A, endoplasmic reticulum, B Golgi उपकरण, and C mitochondria, and D lysosome. Question काफ़ी महत्वपूर्ण है, समझने वाला है। अगर आपको समझ में आता है तो ये काफ़ी महत्व रखेगा। देखा जाए तो स्टेटमेंट को समझ लेना ही महत्वपूर्ण बन जाती है। अगर हम यहाँ बात करें तो माइटोकॉन्ड्रिया में डीएनए होता है। आपको पता होना चाहिए कि माइटोकॉन्ड्रिया में जो होता है डीएनए पाया जाता है और, और वे अपने स्वयं के प्रोटीन को संश्लेषित करने में सक्षम होते हैं। यानी अपने प्रोटीन को संश्लेषण करने में क्या करते हैं, सक्षम होते हैं। उन्हें अर्ध स्वायत्त अंगक के रूप में, रूप में भी जाना जाता है, यानी हम इसे अंगक रूप में भी जानते हैं। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात है। It mean to here mitochondria contain a DNA. Mitochondria contain a DNA and are able to be synthesize their own protein. They are able to synthesize their own proteins, and they are also known as the semi-autonomous organelles. There is also known as a semi-autonomous organism. It means to the option C is correct. देखा जाए तो ऑप्शन सी सही है, माइटोकॉन्ड्रिया। तो सी ऑप्शन के साथ आप जा सकते हो। चलिए देखते हैं अगले क्वेश्चन किसके साथ हम जा सकते हैं। आगे क्वेश्चन हमारे समक्ष आ गया है। देखिए क्वेश्चन है कि मान लीजिए कि एक लड़का एक हिंडोल गो राउंड पर सवारी का आनंद ले रहा है जो 10 एम एस माइनस वन की निरंतर गति से चलता है। इसका तात्पर्य ये है कि लड़का है किस अवस्था में है। क्वेश्चन समझ में आया कि मान लीजिए कि लड़का एक हिंडोले गो राउंड पर सवारी का आनंद ले रहा है जो 10 एम एस एक की निरंतर गति से चल रहा है। इसका तात्पर्य ये है कि लड़का किस कंडीशन में है, लड़का जो है किस कंडीशन में है। It mean to here suppose a boy is enjoying a ride on a merry go round. Merry go round is a moving with the constant speed of 10 ms minus 1 and it is impulse that the boy is.
That's important question है। क्या बच्चा आराम पर है, या बी बिना किसी त्वरण को चलना, या सी त्वरित गति में, या डी एक सामान्य वेग से चलना। क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण है, अगर इसको हम समझे। In a merry go round the speed is a constant but velocity is not a constant. You know that the merry go round the speed is a constant but velocity is not a constant because its a direction goes on the changing, there is acceleration in the circular motion. So we can say that the boy is a accelerating motion. The boy is a accelerating motion. अगर इस बात को अगर हम सिंपल शब्दों में समझें तो मैरी गो राउंड में गति स्थिर होती है। जो मैरी गो राउंड अगर आप बैठते हो उस पर तो गति स्थिर होती है, लेकिन वेग स्थिर नहीं होती है उसमें। वेग स्थिर उसमें होता नहीं है क्योंकि इसकी दिशा बदलती रहती है। दिशा जो होती है हमेशा बदलती रहती है, यानी गोलाकार गति में त्वरण होती है। जो गोलाकार घूमते हैं तो उसमें गति त्वरित करती है। तो हम ये कह सकते हैं कि लड़का त्वरित गति में है, यानी एक्सेलरेशन में बच्चा जो है बैठा हुआ है। तो इसका मतलब ऑप्शन कौन सा जाएगा सही? सी, त्वरित गति में। इसका मतलब यही हुआ दोस्तों कि बच्चा जो है त्वरित गति में है क्योंकि वो सिर्फ घूम रहा है। तो देखा जाए तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण है कि आंसर जो है in a accelerating motion, C option is correct. कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन शुद्ध पदार्थों के लिए सत्य है? यानी यहाँ पर कुछ बातें आपको दी गई है, आपको ये बताना है कि निम्नलिखित में से कौन सा जो कथन स्टेटमेंट है शुद्ध पदार्थों के लिए सत्य है, यानी प्योर के लिए। It mean to here which of the following statement are true for a pure substance. Know that question is very interesting. Which of the following statement are true for the pure substance? Option देखें तो पहला है शुद्ध पदार्थों में केवल एक ही प्रकार के कण होते हैं। शुद्ध पदार्थ में केवल एक ही प्रकार के कण होते हैं। ऑप्शन दूसरा कह रहा है कि शुद्ध पदार्थ यौगिक या मिश्रण हो सकते हैं। शुद्ध पदार्थ जो है यौगिक भी हो सकते हैं और मिश्रण भी हो सकते हैं। तीसरा ऑप्शन कह रहा है कि शुद्ध पदार्थों की संरचना सर्वथा सामान्य होती है। और चौथा कह रहा है कि शुद्ध पदार्थों को निकेल के अलावा अन्य सभी तत्वों द्वारा उदाहरण दिया जा सकता है, यानी शुद्ध पदार्थों के निक-, निकेल के अलावा अन्य सभी तत्वों द्वारा उदाहरण दिया जा सकता है।
तो यहाँ पर कौन सा स्टेटमेंट सही जाएगा? देखा जाए तो मैं आपको एक फैक्ट बताना चाहता हूँ। A pure substance is one which are made of only one kind of atom or molecules. Know that a pure substance is one which is made up of only one kind of atom or molecules. They have the same composition throughout. They have the same composition throughout. काफ़ी महत्वपूर्ण बात यहाँ बताई गई है। अगर मैं आपको ये समझाना चाहूँगा तो यही बात है कि शुद्ध पदार्थ वह है जो केवल एक ही प्रकार के परमाणु या अणु से बने होते हैं। शुद्ध पदार्थ की यही विशेषता महत्वपूर्ण होती है कि वह एक ही प्रकार के परमाणु या अणुओं से बने होते हैं और उनकी संरचना सर्वथा एक जैसी ही होती है। तो देखा जाए तो यहाँ ऑप्शन जो होगा किसके अंतर जाएगा? तो देखा जाए, देखिए पहला ऑप्शन ये बोला गया था कि शुद्ध पदार्थों में केवल एक ही प्रकार के कण होते हैं। ये बात तो सही है, हमने जो स्टेटमेंट पढ़ा वो केवल एक ही प्रकार के परमाणु या अणु से बने होते हैं, तो इसका मतलब ऑप्शन ए सही है। अब देखिए जिन जिन में जो है पहला वन पॉइंट नहीं दिया हुआ है सारे गलत है, यानी सी डी जो है एलिमिनेट यहाँ पर हो जाता है। सी डी जो है बिल्कुल ही गलत स्टेटमेंट है। अब देखिए दूसरा यहाँ बोला है कि शुद्ध पदार्थ यौगिक या मिश्रण हो सकते हैं। देखिए ये बात तो गलत हो गई ना कि कंपाउंड कैसे हो सकता है, मिश्रण कैसे हो सकता है। जब हमने ये बात समझ लिया कि शुद्ध पदार्थों में केवल एक ही प्रकार के कण होते हैं तो शुद्ध पदार्थ यौगिक और मिश्रण तो हो ही नहीं सकते, तो इसका मतलब दूसरा स्टेटमेंट गलत गया। ठीक है, अब जिसमें दो होगा यानी देखिए ए बी रह गया था माइंड। अब देखिए इसमें पहले में ए पहला और दूसरा दिया हुआ है तो इसका मतलब ये गलत चला गया। अब देखिए ए सी डी तीनों गलत चले गए तो रह गया हमारा बी ऑप्शन। तो इसका मतलब दूसरा स्टेटमेंट जो होगा शुद्ध पदार्थों की संरचना सर्वथा सामान्य होती है, ये भी बात सही है। यानी यहाँ पर बन गया हमारा ऑप्शन बी सही कि शुद्ध पदार्थों में केवल एक ही प्रकार के कण होते हैं और शुद्ध पदार्थों की संरचना सर्वथा सामान्य होती है। और चौथा जो है गलत स्टेटमेंट है कि शुद्ध पदार्थों के निकेल अलावा अन्य सभी तत्व द्वारा उदाहरण दिया जा सकता है, जो कि गलत है। तो आप समझ गए, ऑप्शन आपका बी यहाँ पर सही है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन हमारे समक्ष आ गया है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, काफ़ी दिलचस्प लग, लग रहा है। क्वेश्चन है कि एक प्रयोगशाला में एक प्रयोग करते समय कार्बन डाइऑक्साइड को एक बंद सिलेंडर में लिया गया और दबाव डालकर कम तापमान रखकर संपीड़ित किया गया। ऊपर दिए गए प्रक्रिया के पूरा होने के बाद हम पदार्थ की कौन सी अवस्था प्राप्त करेंगे? देखिए क्वेश्चन यहाँ बहुत ही आसान है, लेकिन अधिक स्टेटमेंट होने के कारण आप परेशान हो। ऐसा नहीं होना चाहिए। स्टेटमेंट बड़ा हो या छोटा, समझने की ज़रूरत है। देखिए, एक प्रयोगशाला में एक प्रयोग करते समय कार्बन डाइऑक्साइड को एक बंद सिलेंडर में लिया गया और दबाव डालकर कम तापमान रखकर संपीड़ित किया गया। तो ऊपर दिए गए प्रक्रिया को पूरा होने के बाद हम पदार्थ की कौन सी अवस्था को हम पाएंगे। It mean to here in a laboratory while doing the experiment, carbon dioxide was taken in a enclosed cylinder and compressed by the applying pressure and keeping a low temperature. Which state of matter will be obtained after the completions of above a give up process? You know that question is very interesting. The option here A ठोस वस्तु, ऑप्शन बी तरल में हमें मिलेगा, ऑप्शन सी गैस में मिलेगा, या डी दोनों, ए और बी दोनों में मिलेगा। तो इसके लिए आपको एक स्टेटमेंट समझना पड़ेगा। इसका स्टेटमेंट ये कहता है कि liquid state of matter will be obtained and the process is known as the liquefaction. The liquid state of matter will be obtained and the process is known as liquefaction. A liquefaction is the change of the state from gas to the liquid by increasing pressure or decreasing temperature. It means to here there is a most important statement here. The statement say पदार्थ की तरल अवस्था प्राप्त की जाए जाएगी। देखिए, पदार्थ की तरल अवस्था यहाँ प्राप्त की जाएगी। कारण क्या है कि इस प्रक्रिया को द्रवित के रूप में जाना जाता है, क्योंकि ये प्रक्रिया जो है द्रवित के रूप में यानी द्रव्य होने की प्रक्रिया होती है, और दबाव बढ़ने या तापमान घटने से गैस तरल अवस्था में परिवर्तित को द्रवीकरण कहते हैं। यानी देखा जाए तापमान घटने से गैस जो होती है या तापमान बढ़ाने से तरल अवस्था में आ जाती है। तो इसका मतलब यहाँ पर ऑप्शन बी आपका सही है। आप बी ऑप्शन के साथ जा सकते हो कि लिक्विड, यानी ऑप्शन बी तरल। तो हम काफ़ी महत्वपूर्ण बात पे यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या डिस्कस कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन आपके समक्ष आ गया है। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन एक झिल्ली से ढका हुआ है। क्वेश्चन यहाँ पर साफ है कि ये आपके चार ऑप्शन दिए गए हैं। निम्नलिखित में से कौन एक एकल झिल्ली से ढका हुआ है? तो क्वेश्चन काफ़ी दिलचस्प है और समझ के लिए महत्वपूर्ण है। Which of the following are covered by the single membrane? Know that question here, which of the following are covered by the single membranes? Option यहाँ पर दिया गया है, क्या माइटोकॉन्ड्रिया ढका हुआ होता है, या देखा जाए रितिका, रितिका का मतलब होता है वैक्यूल, या सी लाइसोसोम, या डी बोथ, माइटोकॉन्ड्रिया भी या वैक्यूल्स भी। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। अगर इस क्वेश्चन को समझना है तो आपको एक बात पता होना चाहिए कि single membranes will be mitochondria and plastids have a double membranes. It mean to here vacuole and lysosome are covered by a single membranes and will the mitochondria and plastid have a double membranes. Mean Ritika और लाइस-, लाइसोसोम एक ही झिल्ली से ढके होते हैं, जबकि माइटोकॉन्ड्रिया और प्लास्टिड्स में दोहरी झिल्ली होती है। प्लास्टिड्स और माइटोकॉन्ड्रिया में दोहरी झिल्ली होती है, लेकिन यहाँ एकल झिल्ली की बात की गई है तो रितिका और लाइसोसोम में ऐसा देखने को मिलता है। और आप समझ सकते हो कि रितिका और लाइसोसोम जो है बी और सी है, बी और सी है। तो यहाँ पर काफ़ी इम्पोर्टेंट बात बताई गई है, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन डी सही जाएगा। यहाँ पर आपका डी में जो है गलत स्टेटमेंट बनाई गई है, तो यहाँ पर काफ़ी महत्वपूर्ण डी ऑप्शन आपका रहेगा। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन हमारे समक्ष आ गया है। क्वेश्चन है कि रदरफोर्ड के कण प्रकरण प्रयोग से ये पता चलता है कि, देखिए रदरफोर्ड ने एक्सपेरिमेंट की थी और एक्सपेरिमेंट में पहला यहाँ पर क्या प्रक्रिया आई उसको आपको जो है सही रूप में देना है, यानी उपयोग में से कौन सा कथन सही है आपको उस सही कथन को चुनना है। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण question exam point of view से रखता है कि रदरफोर्ड की कण प्रक्रिया यहाँ पर जो है एक्सपेरिमेंट दी गई है, आपको सही स्टेटमेंट को जो है एक क्रमबद्ध करना है, तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण रहता है। Rutherford's alpha particles a particles scattering experience show that Rutherford is a, a particle scattering experience show that which of the above statement are correct? Which of the above statement are correct? देखा जाए तो ऑप्शन ए कहता है हमारे समक्ष, ऑप्शन ये कह रहा है कि इलेक्ट्रॉन पर ऋणात्मक आवेश होता है।
इलेक्ट्रॉन पर ऋणात्मक आवेश होता है। दूसरा बोलता है परमाणु का द्रव्यमान और धनात्मक आवेश नाभिक में केंद्रित होता है। और तीसरा बोलता है कि न्यूट्रॉन नाभिक के बाहर मौजूद होता है। और चौथा बोलता है परमाणु में अधिकांश स्थान खाली होते हैं। तो देखिए ऑप्शन भी काफ़ी दिलचस्प है, समझने वाली बात है। लेकिन आपको एक बात यहाँ पर ध्यान देना है, on the atom consist of positively charge, on atom consist of positively charge dense and very small nucleus which has all the proton and neutron. There is a dense and very small nucleus which has all the proton and neutron. Positive charge is due to the proton. Positive charge is due to proton as a neutron has a no charge. Neutron has a no charge. Most of the space are empty because most of the alpha particle pass through straight through the gold foils and without any defection. The electron have a negative charge. It means to here the most is- important statement here. The statement here, एक परमाणु में एक धनावेशित सघन और बहुत छोटा नाभिक होता है जिसमें सभी प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं, यानी जिसमें सारे प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं। धनात्मक आवेश प्रोटॉन के कण होते हैं, धनात्मक आवेश जो होते हैं, पॉजिटिव आवेश जो होते हैं प्रोटॉन का कण होते हैं, और नेगेटिव यानी न्यूट्रॉन पर कोई आवेश नहीं होता है। अधिकांश स्थान इसमें खाली होता है क्योंकि अधिकांश अल्फा कण बिना किसी विक्षेपण के सीधे नीचे की पन्नी से होकर गुजर जाता है। आपने अल्फा कण देखा होगा एक्सपेरिमेंट में, इसमें जो है सोने की पन्नी से होकर गुजरते हैं और विक्षेपण के सीधे सोने की पन्नी से होकर गुजर जाते हैं। तो इलेक्ट्रॉनों पर ऋण आवेश होता है, तो इसका मतलब यहाँ पर देखिए ऋण आवेश होता है। अब स्टेटमेंट देखिए, इलेक्ट्रॉनों पर ऋणात्मक आवेश होता है, ये ऑप्शन यहाँ पर गलत है। इलेक्ट्रॉन पर ऋणात्मक आवेश नहीं होता है। अब देखिए जिस जिसमें पहला होगा ना वो सारे एलिमिनेट हो जाएँगे, यानी देखिए ए और सी जो है एलिमिनेट हो गए। अब हमारा द्वंद्व जो रह गया, बी और डी में रह गया, यानी बी और डी आपके समक्ष रिमाइंडर बच गया। अब देखिए बी में ये बोला गया है कि परमाणु का द्रव्यमान और धनात्मक आवेश नाभिक में केंद्रित होते हैं। ये बात सही है, परमाणु का द्रव्यमान और धनावेश नाभिक में केंद्रित होते हैं, न्यूक्लियस में होते हैं, तो ये बात सही है। तो इसका मतलब देखिए ए और सी तो हमने एलिमिनेट कर दिए, अब यहाँ पर दूसरा ऑप्शन सही जा रहा है। अब देखिए डी में तीसरा से स्टार्ट कर रखा है और बी में दूसरा से, तो इसका मतलब बी ऑप्शन आपका सही गया। ठीक है, अब न्यूट्रॉन नाभिक के बाहर मौजूद होते हैं, ये गलत है। न्यूट्रॉन जो होता है नाभिक के बाहर थोड़ी मौजूद होते हैं, तो गलत स्टेटमेंट चली गई। अब देखा जाए तो चौथा बोल रहा है परमाणु में अधिकांश स्थान खाली होते हैं, ये बात भी सही है कि परमाणु में अधिकांश स्थान खाली होते हैं, तो इसका मतलब आपका ऑप्शन यहाँ पर बी सही जाएगा। बी ऑप्शन के साथ आप जा सकते हो क्योंकि यही बी ऑप्शन जो है आपका करेक्ट होगा और रीजन इसका आपने समझ ही लिया होगा। तो ये आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रखता है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कि electron has a negative charge, here nothing, there is the the mass and positive charge of atom is concentrated in the nucleus and neutron exit outside the nucleus is wrong and the most of the space is the atom is empty. It means to the option second and fourth is correct. The mass and positive charge, the atom is a concentrated in the nucleus and most of the space is the atom is a empty. That's the correct answer. सीमा ने एक प्राकृतिक गैस कंप्रेसिंग यूनिट का दौरा किया। सीमा ने एक प्राकृतिक गैस कम कंप्रेसिंग यूनिट का दौरा किया और पाया कि गैस को विशेष तापमान और दबाव की स्थिति में तरलीकृत किया जा रहा है, यानी तरल में बदला जा रहा है। दोस्तों के साथ अपना अनुभव साझा करते समय वो थोड़ा सा भ्रमित हो गई और उसे स्थिति को सही सेट की पहचान करने में मदद करें, यानी उसको जो है सेट के जांच करने में कुछ मदद की ज़रूरत है। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात है। The Seema visit a natural gas compressing unit and found that the gas can be liquefied under the specific temperature and pressure condition. Well, they were sharing her experience with her friends and she got a confused. Help her to identify the correct set of condition.
You know that question is very interesting. Seema visited a natural gas compressing unit and found that a gas can be liquefied under a specific temperature and pressure condition. While sharing her experience with the friends, she got confused and help her to identify the correct set of condition. You know that option A, A कम तापमान से कम दबाव की तरफ, या बी उच्च तापमान के साथ कम दबाव की तरफ, या सी कम तापमान से साथ उच्च दबाव की तरफ, या डी उच्च तापमान उच्च दबाव। तो काफ़ी महत्वपूर्ण बात है, आखिर आखिर उस किस बात के लिए कंफ्यूज हुई। तो देखा जाए, there is a lot of space between the particles of gas. You know that the space between particle to the gas on applied to high pressure. The particle of gas move so close that they are start attracting to each other. Sufficiently forming of liquid, keeping the temperature low and keep the energy of gas particles is low, the making it easier to liquefy. यहां पर देखा जाए तो इस बात के अंतर्गत एक साफ बात तो हो गई कि गैस के कणों के बीच काफ़ी जगह होती है। आपने देखा होगा क्योंकि गैस जो होती है बहुत हल्का होता है, तो गैसों के बीच में बहुत ही जगह होता है। आपके घर में सिलेंडर जो आते हैं, अगर हम सिंपली भरे तो वो बहुत ही आसानी से दो मिनट में भर जाएगा, और उसमें जो गैस होगा मुश्किल से एक किलो दो किलो ही होगा, क्योंकि गैस तो आपको पता है अपनी स्थान घेर लेता है। लेकिन आपको पता होगा कि उसमें चौदह पंद्रह किलो गैस भरी जाती है इतने छोटे से सिलेंडर में, तो उसको कैसे गैस भरी जाती होगी, तो उसे कंप्रेस करके भरी जाती है, दबाव डाल डाल के भरते हैं। तो गैसों करने के बीच काफ़ी जगह होती है। उच्च दबाव लगाने पर गैस के कण इतने करीब आ जाते हैं कि वो एक दूसरे के पर्याप्त रूप से आकर्षित करने लग जाती हैं, यानी उनमें आकर्षण बल जो है पैदा हो जाती है कंप्रेशन के कारण, यानी उच्च दबाव के कारण, और एक तरल पदार्थ बन जाते हैं। तापमान कम रखने से गैस कणों की ऊर्जा कम रहती है। तापमान कम करने से जो कणों की ऊर्जा होती है वो कम रहती है, जिससे इसे द्रवीकृत करना आसान हो जाता है। यानी आपने देखा होगा लिक्विड प्राकृतिक गैस, देखिए लिक्विड भी है, प्राकृतिक भी है और गैस भी है। यानी यहाँ पर देखा जाए तो दो दो फॉर्म में है, गैस में भी है और लिक्विड में भी है। तो ये क्वेश्चन यहाँ पर काफ़ी महत्वपूर्ण बनता है कि इसी कारण तो यहाँ ऑप्शन क्या हो सकता है। तो देखा जाए तो ऑप्शन यहाँ पर इसलिए सीमा कंफ्यूज हो गई कि वो ये बात नहीं समझा पाई कि वहाँ पर कम तापमान और उच्च दबाव की आवश्यकता नहीं होगी। इस बात से जो है कंफ्यूज रही कि कम तापमान और उच्च दबाव, यानी ऑप्शन सी सही है। इस बात से वो कंफ्यूज हो गई, वो इस बात को नहीं एक्सप्रेस कर सकी कि जो है उसको कंप्रेस करने के लिए उच्च दबाव की जरूरत होगा और तापमान कम करने भी जरूरी होगा, तभी जाके जो है इस सिलेंडर को भरना आसान होगा। तो इसमें ऑप्शन सी सही है, ऑप्शन सी के साथ आप जा सकते हो। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन आपके समक्ष आ गया है। देखिए अगला क्वेश्चन है कि आयोडीन के टिंचर में एंटीसेप्टिक गुण होते हैं, एंटीसेप्टिक गुण होते हैं और यह घोल निम्न को घोल कर बनाया जाता है। क्वेश्चन समझ में आया कि आयोडीन के टिंचर में एंटीसेप्टिक गुण होते हैं और यह घोल निम्न को घोल कर बनाया जाता है। तो question is very interesting. Tincture of iodine has a antiseptic property. You know that tincture of iodine has an antiseptic property and this solution is made by dissolving. You know that the question is interesting. The option here potassium iodide में आयोडीन घोल के बनाया जा सकता है या वैसलीन में आयोडीन या सी पानी में आयोडीन या डी शराब में आयोडीन। देखिए यहाँ पर काफ़ी महत्वपूर्ण बात है कि अगर आपको टिंचर में एंटी एसिड गुण चाहिए, आयोडीन के टिंचर में एसिडिक गुण चाहिए, तो आप किसके साथ उसका घोल मिलाइएगा। तो जनरल सी बात यहाँ पर दोस्तों ये बात आती है, A tincture of iodine is made by the dissolving iodine in a alcohol, यानी शराब में आपको आयोडीन मिलाना पड़ेगा तभी जो है हमें एंटी एसिडिक के गुण प्राप्त होंगे। तो देखा जाए तो ऑप्शन यहाँ पर आपका डी सही है, iodine in alcohol, option D is a correct. Let's see next question here. अगला क्वेश्चन हमारे समक्ष आया है, क्वेश्चन है कि प्रोकैरियोटिक कोशिका में देखे जाने वाला एकमात्र कोशिकांग कौन सा होता है। क्वेश्चन यहाँ पर इंपॉर्टेंट है कि प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं में देखी जाने वाली एकमात्र कोशिकांग कौन सा होता है। The only cell organelle seen in a prokaryotic cell is, the only cell organelle seen in a prokaryotic cells is A mitochondria, B ribosome, Ribosome means rhizosome and C plastids and D lysosome. काफ़ी महत्वपूर्ण बात है कि माइटोकॉन्ड्रिया, राइबोसोम, प्लास्टोडिड्स, साइटोलाइसोसोम। अब इस बात को समझने के लिए आपको एक स्टेटमेंट को समझना जरूरी है। A eukaryotic cell lacks membrane bound organelles like a plastids, mitochondria and endoplasmic reticulum, but smaller and randomly scattered ribosome are seen. You know that that's important. That's a important. अगर हम इस बात को अंडरस्टैंडिंग करें तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण बन जाता है कि प्रोकैरियोटिक सेल में जो है मेम्ब्रेन बॉन्ड ऑर्गेनेल्स बहुत ही कम होते हैं, बहुत ही कम होते हैं। जैसे कि आपको पता होगा प्लास्टोडेस, माइटोकॉन्ड्रिया, एंडोप्लाज्मा रेटिकुलम में ये बहुत ही स्मॉलर, बहुत ही छोटा और रेंडमली हमें ये प्राप्त होती है। और यहाँ पर देखा जाए जब स्कैटिंग होती है तो राइबोसोम हमें दिखना दिखाई देता है। तो इसका मतलब ऑप्शन देखा जाए तो ऑप्शन क्या होगा हमारा सही? तो ऑप्शन जनरल सी बात है, राइबोसोम ही दिखे जाते हैं, तो बी ऑप्शन आपका करेक्ट होगा, रियोसोम यानी राइबोसोम। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण है, बी ऑप्शन आपका राइबोसोम सही है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया है। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन परिपक्वता पर अपना केंद्रक नहीं खोता है? यानी देखा जाए तो क्वेश्चन काफ़ी महत्व रखता है कि निम्नलिखित में से कौन जो है परिपक्वता पर अपना केंद्रक नहीं खोता है। Which of the following does not be lose their nucleus at a maturity? Maturity. Which of the following does not lose their nucleus at a maturity? यानी परिपक्वता। तो ऑप्शन देखिए, सहयोगी कोशिकाएं, बी लाल रक्त कोशिकाएं, सी पोत एंड डी जो है छलनी ट्यूब कोशिकाएं। थोड़ा सा आपको समझने में प्रॉब्लम आ रही होगी। देखिए पहला ऑप्शन बता रहा है कॉम्प्रेशन सेल, दूसरा कह रहा है रेड ब्लड सेल, सी कह रहा है बेस सेल, डी कह रहा है सिविल ट्यूब सेल। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात है अगर आपको थोड़ा सा एक बात याद होगा जो एनसीईआरटी बुक में लिखी हुई है, the comparison cell does not be loss a nucleus at a maturity. Comparison cell does not lose the nucleus at a maturity. RBC vessels and sieve tube cells lose their nucleus at a maturity. RBC vessel and sieve tube cell lose a nucleus at a maturity. इसका मतलब यहाँ पर ये साफ बनता है कि देखा जाए तो यहाँ पर सहचर कोशिका परिपक्वता पर केंद्रक नहीं खोता है, यानी संयोगी कोशिका जो होती है, संयोगी कोशिका वो कोशिका है जो मैच्योरिटी होने पर केंद्रक पर नहीं खोता है। और देखा जाए तो आरबीसी, वाहिकाएं और छलनी ट्यूब कोशिका यानी पोत, देखा जाए तो वाहिकाएं यानी पोत, छलनी ट्यूब कोशिका परिपक्वता पर अपनी केंद्रक खो देता है। जब ये मैच्योर होता है तो अपना जो है केंद्रक खो देता है। कौन कौन खोता है? आरबीसी खोता है, वाहिकाएं जिसको हम पोत लिख दिया हुआ है, और छलनी ट्यूब कोशिकाएं जब ये मैच्योर होती है तो अपना जो है केंद्रक खो देता है। तो इसका मतलब देखा जाए तो बी सी डी गलत है, ठीक है, ठीक है, तो गलत है, लेकिन खोता कौन नहीं है, सिर्फ सहचर कोशिका या संयोगी कोशिका। तो देखा जाए आपका ऑप्शन ए सही है, आप ए ऑप्शन के साथ जा सकते हो। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ गया है। देखिए अगला क्वेश्चन ये कहता है कि मानव शरीर में वसा इस प्रकार संग्रहित होता है। देखिए मानव शरीर में जो वसा होती है यानी फैट किस प्रकार से जो है व्यवस्थित होती है, आपको यहाँ बताना है। काफ़ी महत्वपूर्ण बात है कि मानव शरीर में जो वसा होती है फैट, वो किस प्रकार से व्यवस्थित होती है। A fat are stored in human body as, the fats are stored in the human body as, क्या वो क्यूलाइडल्स, क्यूलाइडल्स एपिथेलियम्स के रिगार्डिंग होता है, या बी एडिपोज टिश्यू के कारण, या सी बोन्स में, या डी कार्टिलेजेस में। तो यहाँ क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण बात है और आपको एक बात पता होना चाहिए कि adipose tissue store a fat and act as a insulator.
आपको पता ही होगा कि पेट में जो चमड़ी चमड़ी होती है वो काफ़ी मोटी होती है और उसमें काफ़ी फैट भरा हुआ होता है, और फैट जो होती है वो इंसुलेटर के काम करता है। और ये कौन करता है? एडिपोज टिश्यू यानी बासा ऊतक। तो यहाँ देखा जाए तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात है कि बासा ऊतक यहाँ महत्वपूर्ण है। यहाँ हड्डी में नहीं होगा, उपास्थि में नहीं होगा, यहाँ पर सिर्फ बासा ऊतक में ही जो है संग्रहित रहेगा। बासा है तो बासा में ही रहेगा। और ये देखा जाए तो ये एक तरह का इंसुलेटर, यानी देखा जाए तो इंसुलेटर का मतलब यही तो होता है कि हमें ये गर्मी प्रदान करता है, एक तरह से हमें ठंड लगने से बचाता है। तो यहाँ पर देखा जाए तो बी ऑप्शन आपका सही जाता है कि टीना को रबर कर्क में बंद एक ही प्रकार के तीन सिरिंज मिली। उसने प्रत्येक सिरिंज से पिस्टन निकाला और उसमें नारियल का तेल, चूड़ा और कपास भर दिया। टीना ने प्रत्येक सिरिंज के सिरे को पिस्टन से बंद कर दिया। फिर उसने प्रत्येक सिरिंज को पिस्टन के यथार्थ संभव दबाने की कोशिश की। पिस्टन को दबाने जो है कठिनाई को बढ़ते क्रम में कीजिए कि सबसे अधिक जो है कठिनाई किसमें आएगी। यहाँ पर आप देख सकते हो कि तीन पिस्टन आपको नज़र आ रही है। एक कोकोनट ऑयल लगाई गई है, एक स्वेल डस्ट है, एक कॉटन है। देखिए यहाँ पर कम कठिन से अधिक कठिन की तरफ जाना है, ठीक है। तो यहाँ पर काफ़ी महत्वपूर्ण बात आती है और इसको समझना है। मैं आपको रिपीट कर सकता हूँ इसको। The Tina found a three syringe of the same size close with the rubber cork and she took the piston out of each syringe and filled them with coconut oil, sawdust and cotton. Tina closed the end of each syringe with the piston and she tried to the press the piston of each syringe as much as possible. Arrange the syringe in the increasing order, difficult pressing the piston. The key is here, less difficult is more difficult. It mean to here, देखा जाए तो किसमें प्रॉब्लम आएगा, तो यहाँ पर देखा जाए तो सबसे अधिक डिफिकल्टी किसमें शो करेगा, तो आपको यहाँ पर सीरीज बता दें। देखिए सबसे पहले तो जिसमें ऑयल है वो बहुत ही आसानी से दब जाएगी, तो ऑयल जो है पहले में डाला गया है कोकोनट ऑयल। तो यहाँ पर अगर क्वेश्चन पर नज़र डालिएगा तो ए ऑप्शन सिर्फ ए और सी में है, इसका मतलब बी और डी जो है एलिमिनेट हो गया। बी डी को हटा दीजिए, अब आप द्वंद्व रह गया ए और सी में।
अब दूसरा किसमें जो है कठिनाई आएगी? दूसरा सिरिंज जो है इसमें किसमें आएगी? तीसरा में स्वेट डस्ट भरा हुआ है और तीसरा में कॉटन। तो कॉटन तो आसानी से प्रेस हो जाता है ना, कॉटन में तो प्रॉब्लम आएगी क्योंकि वो भी काफ़ी हल्का होता है। तो इसका मतलब तीसरा सिरिंज सही जाएगा। अब देखिए ऑप्शन ए और सी में तीसरा नंबर किस पे है? सी में है। तो इसका मतलब ए ऑप्शन गलत चला गया। तो आपका सीरीज बन गया यहाँ पर सिरिंज एक, सिरिंज तीन और सिरिंज दो। यानी सिरिंज एक को प्रेस करना बहुत आसान होगा, उसे जो है थोड़ा सा और अधिक, थोड़ा कम आसान जो हो जाएगा थ्री में होगा और दूसरा जो होगा थोड़ा कठिन होगा। तो यहाँ पर सी ऑप्शन आपका सही जा रहा है, क्योंकि अगर हम इस बात को ध्यान दें तो कहते हैं कि अगर हम लिक्विड की बात करें तो एक पहला में ऑयल डाला गया तो लिक्विड है, दूसरा में सॉलिड पार्टिकल है और तीसरा में लॉट ऑफ एयर स्पेस है। ठीक है, क्योंकि रुई में जो होता है कॉटन में लॉट ऑफ एयर स्पेस होती है। तो यहाँ पर ऑप्शन आपका सी सही है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ गया है। क्वेश्चन है, संकुचनशील प्रोटीन पाए जाते हैं। जो संकुचनशील प्रोटीन होती है वो कहाँ पर पाया जाता है? It mean to contractile contracted protein are found in, the contracted protein is found in option A हड्डी, ऑप्शन बी रक्त, ऑप्शन सी मांसपेशियां, ऑप्शन डी उपास्थि। तो यहाँ पर काफ़ी महत्वपूर्ण बात है और समझने वाली बात है, लेकिन सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि contractile protein are found in the muscles. There is a muscles as there associated with the movement of body or limbs. इसका मतलब देखा जाए संकुचनशील प्रोटीन यानी कॉन्ट्रैक्टल्स प्रोटीन जो होती है कहाँ पाई जाती है? मांसपेशियों में, यानी ऑप्शन सी सही है। और इस मांसपेशियों के कारण जो होता है हमारा बॉडी और लिम्स जो होते हैं मूवमेंट करते हैं। तो आप ऑप्शन सी के साथ जा सकते हो, आपका ऑप्शन सी सही है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन जो है रीजनिंग के अंतर्गत आया है और ये काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन एग्जाम पॉइंट से रखता है और यहाँ पर आप आसानी से जो है नंबर भी ले सकते हो। सिर्फ क्वेश्चन को समझना जरूरी है। अब देखिए क्वेश्चन यहाँ पर पहला बता रहा है कि क्लोरोप्लास्ट प्रकाश संश्लेषण करता है, बात सही है। क्लोरोप्रका जो क्लोरोप्लास्ट जो होती है प्रकाश संश्लेषण ही करता है। और रीजनिंग ये बता रहा है, रीजन ये बता रहा है कि क्लोरोप्लास्ट में प्रकाश संश्लेषण वर्ण होते हैं, तो ये बात भी सही है।
तो क्वेश्चन है यह, chloroplast perform of photosynthesis. Chloroplast perform of photosynthesis. This assertions and reasoning here, reason here, chloroplast comprised to the photosynthesis of pigment. It means to the A is a assertion and R is a reason. देखा जाए तो यहाँ ऑप्शन कहता है कि दोनों ए और आर सत्य हैं, लेकिन आर जो है ए का सही स्पष्टीकरण करता है। आर जो है ए का सही स्पष्टीकरण कर रहा है, ऑप्शन ए कहता है। ऑप्शन बी कहता है दोनों ए और आर सत्य हैं और आर ए का सही स्पष्टीकरण नहीं है। सी कह रहा है ए सच है लेकिन आर गलत है, और डी कहता है ए गलत है और आर सही है। लेकिन यहाँ पर अगर हम बात देखें, समझने की कोशिश करें तो क्लोरोप्लास्ट प्रकाश संश्लेषण करता है, ये बात सत्य है, और क्लोरोप्लास्ट में प्रकाश संश्लेषक वर्ण होते हैं, ये बात भी सही है। इसका मतलब ए और बी सही है, ए और डी, ए और आर सही है, तो इसका मतलब ऑप्शन ए भी सही है, ऑप्शन बी भी सही है। लेकिन बात यहाँ पर ये उठ रहा है, क्या क्लोरोप्लास्ट प्रकाश संश्लेषण करता है या क्लोरोप्लास्ट में वर्णक के क्या ये स्पष्टीकरण कर रहा है? तो ये बातें यहाँ पर इसको एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन बना देता है। तो इसके लिए आपको एक बात समझना पड़ेगा कि देखा जाए चिरोप्लास्ट, क्लोरोप्लास्ट, जो क्लोरोप्लास्ट होता है प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में शामिल होते हैं और इसमें क्लोरोफिल नामक प्रकाश संश्लेषण वर्णक होते हैं जो सूर्य से ऊर्जा प्राप्त करते हैं। तो इसका मतलब ए का जो है आर स्पष्टीकरण कर रहा है, तो यहाँ पर ऑप्शन ए सही चला जाएगा। ऑप्शन ए आपका सही है, ए और आर दोनों ही सही है और आर जो है ए का सही जो है व्याख्या कर रहा है, तो ऑप्शन सही है ए। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। यहाँ पर अगला क्वेश्चन जो हमारे समक्ष आया है, क्वेश्चन है कि ये दावा की जाती है कि भारतीय अर्थव्यवस्था में मत्स्य पालन का एक महत्वपूर्ण स्थान है। देखिए दोस्तों, मत्स्य का मतलब होता है मछली पालन। तो यहाँ क्वेश्चन ये बोल रहा है, ये असर्शन बता रही है, दावा कर रहा है कि भारतीय अर्थव्यवस्था में मत्स्य यानी मछली का पालन इसका महत्वपूर्ण स्थान है। चलिए ये बात तो सही है कि मछली उत्पादन से आधे से अधिक जनसंख्या को जो है भोजन मिल जाती है, तो ये महत्वपूर्ण ही होगी। लेकिन कारण ये बता रहा है कि ये लाखों किसानों और मछुआरों का आय और रोजगार प्रदान भी करता है, खासकर तटीय राज्यों में। तो ये बात भी यहाँ पर गलत नहीं है, ये बात भी यहाँ पर सही है कि रोजगार तो देता है। It mean here assertion is the fisheries are important place in the Indian economy. It's a true.
And reason here, it's provide income and employment to be million of farmers and fishermen, a particular in a coastal state. That's correct here. अगर ऑप्शनों पर हम ध्यान दें तो ऑप्शन ये कहता है कि दोनों ए और आर सत्य है और आर ए का सही स्पष्टीकरण कर रहा है। बी कह रहा है ए और आर सत्य है लेकिन आर ए का सही स्पष्टीकरण नहीं कर पा रहा है। सी कह रहा है ए सच है लेकिन आर गलत है, और डी कह रहा है ए गलत है लेकिन आर सही है। क्वेश्चन यहाँ पर समझने वाला है, विचार करने वाला है कि भारतीय अर्थव्यवस्था जो है मत्स्य पालन का महत्वपूर्ण स्थान है, ये बात सत्य है और ये लाखों किसानों और मजदूरों को आय और रोजगार प्रदान करता है और खासकर तटीय राज्य में, तो ये बात भी सही है। यानी ऑप्शन ए और बी यहाँ पर सही जा रहा है। लेकिन अब हमें ये समझना है क्या ए आर का स्पष्टीकरण कर पा रहा है, आर जो है ए का क्या सही व्याख्या है। तो इसके लिए हमें थोड़ा सा स्टेटमेंट को समझना पड़ेगा। और fisheries are important place in Indian economies as a provide income and employment to million of farmer and fishermen and particular coastal state. It mean देखा जाए तो यहाँ पर ऑप्शन ए सही जा रहा है, ए आर जो है ए की सही व्याख्या कर रहा है कि मत्स्य पालन महत्वपूर्ण है और ये सभी लोगों को रोजगार देता है। इसका मतलब ऑप्शन ए आपका यहाँ पर सही जाएगा। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन हमारे समक्ष आ गया है। अगला क्वेश्चन है कि अभी कथन ये कहता है, यानी दावा ये होती है कि अपने ग्रहों के चारों ओर और उपग्रह की गति का त्वरित गति माना जाता है। यानी अपने ग्रह के चारों ओर उपग्रहों की गति को त्वरित गति माना जाता है। और कारण क्या बताया जा रहा है कि उनकी गति के दौरान गति स्थिर रहती है, जबकि गति की दिशा लगातार बदलती रहती है। तो क्वेश्चन है यह, a motion of satellite around the planet is a considered an accelerated motion. The motion of satellite around their planet is a considered an accelerated motion. And reason here, during their motion, the speed remain constant and will the direction of the motion change continuously. It mean to here a most important. देखा जाए तो ऑप्शन ये पहला कह रहा है कि दोनों ए और आर सत्य है, आर ए का सही स्पष्टीकरण कर रहा है। बी कह रहा है कि ए और आर सत्य है और आर ए का स्पष्टीकरण नहीं कर पा रहा है।
और डी कह, ए सी कह रहा है कि ए सत्य है लेकिन आर गलत है। डी कह रहा है ए गलत है लेकिन आर सत्य है। देखिए ये बात यहाँ समझने वाली बात है कि अपने ग्रहों के चारों ओर उपग्रहों की गति के त्वरित गति माना जाता है। ये बात तो सही है और हमने एनसीईआरटी बुक में भी ये बात पढ़ी थी, तो ये बात तो यहाँ पर सही जा रहा है। आर कह रहा है उनकी गति के दौरान गति स्थिर रहती है, उनकी गति के दौरान गति तो स्थिर रहेगी जबकि गति की दिशा लगातार बदलती रहेगी। ये बात सही है, यानी देखा जाए तो ए आर दोनों ही सही है, इसका मतलब दोनों ए और बी ऑप्शन सही जा रहा है, लेकिन क्या इसका स्पष्टीकरण कर रहा है? तो इसके लिए हमें एक स्टेटमेंट जानना पड़ेगा। एनसीईआरटी के बुक के स्टेटमेंट है कि satellite removal around the planet in the almost circular orbital and constant speed, circular orbit with the constant speed. Thus, during the motion, the speed remains constant, while the direction of motion change continuously. As a result, there is a change in their velocity, and therefore the motion of satellite around the planet is a considered oscillation motion. देखा जाए तो इसका मतलब यही बनता है दोस्तों, जो काफ़ी महत्वपूर्ण बात यहाँ दर्शाया गया है और ये समझने के लिए भी जरूरी है कि उपग्रह अपने चारों ग्रहों के चारों ओर, देखिए उपग्रह अपने ग्रहों के चारों ओर लगभग गोलाकार कक्ष में स्थिर गति से घूमते हैं, और ये बात सही है। और इस प्रकार उनकी गति के दौरान गति स्थिर रहती है, गति के दौरान जो है उनकी गति स्थिर रहती है, जबकि गति की दिशा लगातार बदलती रहती है। परिणाम स्वरूप उनके वेग में परिवर्तन होता है, इसलिए उपग्रहों की अपने ग्रहों के चारों ओर गति को त्वरित गति माना जाता है। तो इसका मतलब देखा जाए तो ए बी सही है और आर जो है ए का सही स्पष्टीकरण कर रहा है, तो इसका मतलब ऑप्शन यहाँ पर ए सही है। चलिए देखते हैं हमारा अंतिम क्वेश्चन क्या है। हमारा क्वेश्चन अंतिम आ गया है। क्वेश्चन है अभिकथन यानी दावा ये है कि तत्व और यौगिक शुद्ध पदार्थ है। देखिए तत्व और यौगिक शुद्ध पदार्थ है, क्या ये बात सही हो सकता है? चलिए आगे स्टेटमेंट हम देखें। यौगिक के गुण उसके घटक तत्व से भिन्न होते हैं। जैसे चलिए मान लेते हैं तत्व और यौगिक शुद्ध पदार्थ है, ये बात सही भी हो सकता है। यौगिकों के गुण उनके घटक तत्वों से भिन्न होते हैं, ये भी बात सही है कि उनके यौगिक के गुण उनके घटकों से तत्व से भिन्न होंगे।
The question here, important, the element and compound are pure substance. There are assertions here. Element and compound are pure substance. Reason, the property of compound are different from those it is a constant element. You know that question is very interesting. Element and compound are pure substance. And reason here, the properties of compound are different from those of the constant element. The option here, ए कह रहा है दोनों ए और आर सत्य है और यहाँ आर ए का स्पष्टीकरण कर रहा है। बी कहेगा कि दोनों ए और आर सत्य है और आर ए का स्पष्टीकरण नहीं कर पा रहा है। सी कहेगा ए सत्य है लेकिन आर गलत है। डी कहेगा ए गलत है और आर सही है। तो यहाँ पर हम क्या सोचें? देखिए, तत्व और यौगिक शुद्ध पदार्थ होते हैं, ये बात तो सही है। आर ये कहता है कि यौगिक गुण उनके घटकों के तत्व से भिन्न होते हैं, ये बात भी सही है। तो इसका मतलब देखा जाए तो ए और बी दोनों ही सही है, लेकिन यहाँ पर आपको ये एनालाइज करना है क्या आर जो है ए का स्पष्टीकरण कर पा रहा है। तो इसके लिए आपको एनसीईआरटी बुक के जो है क्वेश्चनों में जाना पड़ेगा, इसके लाइनों में जाना पड़ेगा। और इसके लाइन ये कहते हैं, a pure substance may be either constant, a pure substance may be either contain constantly particles of only one kind or different kind. A pure substance may be either contain constant is the particles of only one kind or different kinds. A pure substance has a fixed composition and thus element and compound are example of pure substance. A properties of compound are different from those it is a constant element. It mean here एक शुद्ध पदार्थ में या तो केवल एक ही प्रकार के या विभिन्न प्रकार के घटक कण हो सकते हैं। शुद्ध पदार्थों की एक निश्चित संरचना होती है और इस प्रकार तत्व और यौगिक शुद्ध पदार्थों के उदाहरण हैं। यौगिक के गुण उनके घटक तत्व से भिन्न होते हैं। तो देखा जाए तो यहाँ पर एक बात तो क्लियर हो गई कि ए और बी दोनों सही है, ए और बी में कोई गलती नहीं है ए और आर में। लेकिन एक बात यहाँ पर साफ करता है कि आर जो है ए का स्पष्टीकरण नहीं कर रहा है, तो इसका मतलब ऑप्शन यहाँ पर बी सही जाएगा, जो काफ़ी महत्वपूर्ण एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से सारे क्वेश्चन बनते हैं।
दोस्तों, इसी के साथ हमारा ये क्वेश्चन खत्म हो जाता है जो काफ़ी महत्वपूर्ण था। अगर आपको समझ में आया, अच्छा लगा और चाहते हो कि इसी प्रकार सभी वीडियो आपको मिलता रहे, चाहे वो एसएसटी का हो, साइंस का हो, इंग्लिश का हो, मैथ का हो, तो सोचिए नहीं, विचार न कीजिए, जितना हो सके Tripan study centre को शेयर कीजिए। क्योंकि दोस्तों, शेयर की बात मैंने इसलिए पहले कहा क्योंकि मुझे एक बात पता है, शेयर ही केयर है। और मैं जानता हूँ कि सिर्फ एक बच्चे को अच्छे ज्ञान प्राप्त हो जाने से नई बात बनेगी, क्योंकि हमें जो है अपने भारत देश को बदलना है और ये भारत देश तब बदलता है जब आपका ज्ञान सच्चा होता है और ज्ञान महत्वपूर्ण होता है। इसके लिए शेयर करने की ज़रूरत है। मैं हमेशा कोशिश करता हूँ कि आपके समक्ष सही से सही बात रखूँ और आप सही से सही समझ के एग्ज़ाम में जाओ, और ये महत्वपूर्ण बात है। मैं एक बात साथ में कहता हूँ कि अगर समझ में आपको आया, आपको अगर अच्छा लगा, अगर मन में अच्छा लगा तो ज़रूर शेयर कीजिए, क्योंकि अगर आपको अच्छा लगा तो दूसरे बच्चों को भी अच्छा लगेगा और उनको भी मदद हो जाएगा। इसलिए सोचिए नहीं, विचार न कीजिए, जितना हो सके इस वीडियो को शेयर कीजिए, क्योंकि शेयर ही दूसरे बच्चों का केयर है। पहली बार मेरे चैनल पे आए हो, पहली बार वीडियो देख रहे हो, समझ में आ रहा है, अच्छा लग रहा है और चाहते हो कि और भी वीडियो आपको इसी प्रकार प्राप्त होता रहे, तो जर्नल सी बात है दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करके अपने मोबाइल में सेव कीजिए, क्योंकि सेव कीजिएगा तभी महत्वपूर्ण रहेगा, क्योंकि यहाँ पर Tripan centre sixth class से लेके एमए तक के बच्चों के लिए महत्वपूर्ण प्लेटफॉर्म तैयार किया हुआ है, जो आपको हर समय आपके साथ रहेगा। चाहे आप किसी भी क्लास में जाओ, कोई भी स्ट्रीम लो, हर जगह आपको Tripan centre खड़ा रहेगा। तो इसलिए जो है चैनल को सब्सक्राइब करना जरूरी है। इसे सोचिए नहीं, विचार ना कीजिए, अभी Tripan study centre को सब्सक्राइब करके अपने मोबाइल में सेव कीजिए।